दोस्तों, स्क्रीन में आप जो देख पा रहे हैं रंग बिरंगे फ्लावर्स, फलदार वृक्ष, हरी भरी सब्जियां और तुलसी, एलोवेरा जैसे औषधि पौधे, इन सभी हरियाली को देखकर ऐसा लगता है कि काश इस टाइप का हरियाली हमारे घर पर भी हो। यही एक सोच हमारा शौक बन गया है, जो कि आज के समय का एक फैशन बन गया है और ये फैशन आज के समय में एक बिज़नेस का रूप ले लिया है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने जा रहा हूँ nursery business के बारे में। यदि आपके पास खुद का जमीन है और पानी का व्यवस्था है तो आप इस बिज़नेस को बहुत बेहतर तरीके से कर सकते हैं और इसका डिमांड इतना ज़्यादा है कि आप गाँव में, कस्बों में, कॉलोनी में, शहरों में, उद्योगों में इस प्रकार के प्लांट को सेल कर सकते हैं और अच्छी अर्निंग ले सकते हैं। इस बिज़नेस में जो लागत है बहुत ही कम है और मुनाफा जो है बहुत ज़्यादा है। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहिए। आज के वीडियो में nursery business के बारे में आपको विस्तार से बताऊंगा कि इस बिज़नेस को आप कैसे शुरुआत कर सकते हैं, किन लोगों के लिए बिज़नेस बहुत ही बेस्ट है, इस बिज़नेस को शुरुआत करने के लिए किन संसाधनों की, सामग्रियों की आवश्यकता होगी, इसमें आपको क्या मुनाफा मिलेगा और इस बिज़नेस के लिए बेस्ट लोकेशन क्या होगा। लेकिन दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। आइए दोस्तों देखते हैं इस बिज़नेस की शुरुआत कैसे करें। दोस्तों, nursery business की शुरुआत करने के लिए आपके पास कुछ जानकारी होना जरूरी है, जैसे कि प्लांटेशन से रिलेटेड फलदार वृक्ष की कौन-कौन सी वैरायटी आती है, फ्लावर्स में कौन-कौन सी वैरायटी आती है, मौसम के हिसाब से किस प्रकार का प्लांटेशन किया जाता है, अलग-अलग एरिया में रहने वाले लोगों को किस प्रकार के पौधे पसंद होते हैं, कौन-कौन से ऐसे पौधे हैं जो औषधि पौधे के अंतर्गत आते हैं, साथ ही इन पौधों में, फ्लावर्स में कौन-कौन सी बीमारियां होती हैं, इन बीमारियों से कैसे बचाया जाता है, ये सब जानकारी आपको होना चाहिए। ये सभी जानकारी आप किसी कृषि विशेषज्ञ से ले सकते हैं या फिर जो लोग इस प्रकार का बिज़नेस करते हैं, बागवानी करते हैं, इनसे आप जानकारी ले सकते हैं, या फिर आप गूगल से भी जानकारी ले सकते हैं और यूट्यूब में तो ढेरों वीडियो हैं, आप उनसे ये सभी जानकारी आसानी से ले सकते हैं। इसके बाद आता है जमीन का रिक्वायरमेंट। दोस्तों, कम से कम nursery business की शुरुआत करने के लिए 500 स्क्वायर फीट जमीन होना चाहिए, जिससे कि आप एक छोटे लेवल पर इस बिज़नेस की शुरुआत कर सकें। जमीन के साथ साथ पानी की व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि बिना पानी का प्लांटेशन की हम कल्पना भी नहीं कर सकते। पानी का छिड़काव पौधों में सुबह और शाम और मौसम के हिसाब से किया जाता है। इसके अलावा खाद की आवश्यकता होती है। जब आप बीजारोपण कर रहे हैं उस समय मिट्टी के साथ गोबर का जो पाउडर है उसको मिला करके या ताज़ा गोबर को मिला करके पौधे का बेड तैयार किया जाता है और बेड के ऊपर बीजारोपण किया जाता है। लेकिन जब ये बीज अंकुर ले लेता है और एक छोटा पौधा तैयार होता है, तब छोटा पौधा से लेकर के बड़े पौधे तक उसमें वर्मी कंपोस्ट, जैसे ऑर्गेनिक जैविक खाद डाला जाता है। इसके अलावा बेड तैयार करने का नॉलेज होना चाहिए। बेड के ऊपर ही बीजारोपण करके पौधों को तैयार किया जाता है और इन पौधों को गमलों में या पॉलीथीन में ट्रांसफर करके सेलिंग के लिए रेडी किया जाता है। इसके अलावा कुछ और टूल्स की जरूरत पड़ती है, जैसे कि पानी डालने वाला पॉट चाहिए, बेड लगाने के लिए स्टैंड चाहिए और गमलों की जरूरत होती है। नर्सरी का बिज़नेस कौन कर सकता है? आइए दोस्तों जान लेते हैं कि ये बिज़नेस किसके लिए बेस्ट है। नर्सरी का बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए जमीन और पानी की मुख्य आवश्यकता है। जिसके पास जमीन और पानी की व्यवस्था है, ये बिज़नेस उसके लिए बेस्ट है। यदि आपका घर से लगा हुआ बाड़ी अटैच है और आपके पास पानी की व्यवस्था है तो आप एक छोटे से जगह पर भी इस बिज़नेस की शुरुआत कर सकते हैं। जो किसान हैं, साथ ही किसानों के लिए भी ये बिज़नेस बेस्ट है, क्योंकि किसानों के पास जमीन और पानी की व्यवस्थाएँ होती हैं। जिस प्रकार वो फसल का उत्पादन करते हैं, ठीक उसी प्रकार से प्लांटेशन का भी बिज़नेस वो आसानी से कर सकते हैं। इस बिज़नेस में लागत, आइए जान लेते हैं कि इस बिज़नेस की लागत क्या है। दोस्तों, यदि जमीन आपका खुद का निजी है और पानी की व्यवस्था है तो आप इस बिज़नेस को मात्र 15 से बीस हजार रुपए में शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन यदि आपके पास जमीन नहीं है तो ऐसे कंडीशन में आपको जमीन रेंट लेने की आवश्यकता होगी और पानी की व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो कम से कम अस्सी हजार से एक लाख रुपए में इस बिज़नेस की शुरुआत छोटे स्तर पर कर सकते हैं। यदि इस बिज़नेस को आप मीडियम लेवल पर शुरू करना चाहते हैं तो कम से कम दो से तीन लाख रुपए में आप शुरुआत कर सकते हैं। इस बिज़नेस के लिए लोकेशन, नर्सरी का बिज़नेस एक ऐसा बिज़नेस है जिसके लिए लोकेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि लोग पौधों को फेस टू फेस देख करके, उसको टच करके और उसकी क्वालिटी को देख करके खरीदते हैं। इस वजह से नर्सरी जो है रोड किनारे या हाईवे के किनारे हैं तो बहुत ही बेहतर लोकेशन होता है, क्योंकि नर्सरी की जो सुंदरता है लोगों को आकर्षित करता है। लोग विजिट करने के लिए आते हैं और विजिट करने के लिए आकर के अपने मनपसंद फ्लावर्स, फलदार वृक्ष या औषधि पौधे खरीद कर चले जाते हैं। इस बिज़नेस में मुनाफा, नर्सरी का बिज़नेस एक ऐसा बिज़नेस है जिसमें मुनाफा ही मुनाफा है। 60 से 70 परसेंट तक इस बिज़नेस में मुनाफा मिलता है। आपका इन्वेस्टमेंट अगर तीन रुपए है तो आप इस जो सेलिंग करेंगे वो दस रुपए में सेलिंग होगा, छह से सात रुपए आपका मुनाफा है। स्क्रीन में आप जो पौधे देख रहे हैं इनमें से कुछ फलदार पौधे हैं और कुछ फ्लावर्स हैं। ये जो फलदार पौधे हैं इसकी जो प्राइस है दो सौ रुपये है। डेढ़ सौ से दो सौ ये अलग-अलग हाइट और अलग-अलग पौधों की किस्म के हिसाब से इसका प्राइस होता है। एक एवरेज में मैं आपको बता रहा हूँ।
और जो फ्लावर्स होते हैं ये 40 से 60 रुपए में चिल्हर में बिक जाता है। इस प्रकार से इस बिज़नेस में लागत कम और मुनाफा ज़्यादा है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो में nursery business के बारे में आपको जो जानकारी दिया है वो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए। साथ ही मैं इसी प्रकार का नया business, unique business, small business, village business और लो इन्वेस्टमेंट बिज़नेस लेकर आते रहता हूँ। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।